Hi guys, welcome to mummy's kitchen. ये हमने एक किलो मटर को अच्छे से छील के अच्छे से धो लिया है। और उसके बाद में हमने रख लिया है पेन, उसमें डाल दिया है दो चम्मच तेल। और हमने डाल देंगे सारे मटर इसके अंदर, चार कली लहसुन, तीन हरी मिर्च डाल के हम इसको अच्छे से गोल्डन होने तक भून लेंगे। अच्छे से भून गए, उसके बाद में हम इसको अच्छे से एकदम ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद हम इसको मिक्सर में डाल के इसको कड़ी पत्ता और हरा धनिया डाल के इसको हम पीस लेते हैं दरदरा सा। बस इसको हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है, ऐसे ही थोड़ा सा पीसना है दरदरा सा। हमने रख लिया है पेन, इसमें डाल दिया है बड़े चम्मच से दो चम्मच तेल, जीरा एक चम्मच, अक्खा धनिया कूटा हुआ बारीक धनिया हमने आधा चम्मच डाल दिया, जीरा पाउडर और काली मिरी दोनों मिक्स हमने पीस के डाल दिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर हमने डाल दिया है, लहसुन मसाला आधा चम्मच, पाव चम्मच हल्दी। हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, हम डाल देंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालने के बाद हम इसको अच्छे से भून लेते हैं। अच्छे से भून, एकदम सूखा बेसन अच्छे से पक जाए तेल में ही, तब तक हमें इसे भूनना है। और डाल देंगे एक चम्मच तेल। तेल डाल के अच्छे से भून लो। और अब इसमें डाल देंगे हम हरा मटर जो हमने दरदरा सा पीस के रखा है। बस इसको भी डाल के हम अच्छे से भून लेते हैं। और इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच चीनी और इन सबको अच्छे से हम भून लेते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करके भून लो और एक प्लेट में इसको हम निकाल लेते हैं ताकि ये अच्छे से ठंडा हो सके। और इसके हम बना लेते हैं गोल गोल लड्डू ठंडा होने, अच्छे से होने के बाद। ठीक है तो हमने लड्डू बना लिया है अच्छे से, इसके छः सात लड्डू बन चुके हैं। और हमने गूंद के रख लिया है आटा। आधा घंटे पहले ही हमने इसको पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा हो गया है तो हमने इसको अच्छे से गूंद के रख लिया था तो बना लेते हैं। छोटे छोटे पेड़े हम इसके, हमको पराठे बनाना है, मटर पराठा, ठीक है। आप चाहे तो इसको कचौरी टाइप में भी तेल में फ्राई कर सकते हो, लेकिन हम बना रहे हैं पराठे नाश्ते के हिसाब से, ठीक है। तो चलो हम बना लेते हैं, ऐसे गोल गोल बना लो और रोटी में अच्छे से इसको बेल के गोल इसमें अच्छे से भर के इसको कर दो, अच्छे से चारों तरफ मटर मिल जाए ऐसे इस तरह से इसको मिला लेना है और अच्छे से इसको हाथ से दबा लेना है और फिर छोटे हल्का हल्के हाथों से इसको हमें बेलना है। हल्के हल्के हाथों से बेल के एक बड़ा पराठा हमने रोटी बेल लिया है तो बाजू में रख देते हैं, बना लेते हैं हम दूसरा पराठा। आप चाहे तो बेले बिना भी हाथ से भी ऐसे बना सकते हैं इसको गोल। तो फिर बस ऐसे बना लो और अच्छे से इसको फोल्ड कर दो ताकि मटर का जो मसाला है अच्छे से चारों तरफ मिल सके। फिर बस इसको भी अच्छे से बेल लो। अच्छे से बेलने के बाद हमने बना लिया है दो पराठे और हमने सारे पराठे बेल लिए हैं। तवे पे रख दिया है हमने पेन, डाल देते हैं घी। आप ऑयल से भी बना सकते हो या फिर डालडे घी से भी आप बना सकते हो। हम बना रहे हैं घी में, एकदम टेस्टी और मज़ेदार लगते हैं। एकदम अच्छे पराठे हमने सेक लिया है, ठीक है। हमारा पहला पराठा बन के हो गया है तैयार। ये हमने बना लिया है। दूसरा पराठा भी हमने अच्छे से बेल लिया है और इसको भी अल्टी पल्टी करके हम अच्छे से सेक लेंगे, घी लगा लेंगे। आप चाहो तो ऑयल और डालडा घी में भी आप इसको फ्राई कर सकते हो। तो हमारे सारे पराठे बन के हो गए हैं एकदम तैयार। तो हमने सारे ही पराठे बना लिए हैं और एकदम मज़ेदार और एकदम शानदार पराठे तैयार हो गए। बस आप इसको दही से खाओ या फिर टमाटर केचप से या कोई चटनी से। मुझे तो ऐसे ही चाय में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगने वाले हैं ये पराठे। मैं इनको चाय के साथ खाने वाली हूँ और बच्चों को दूँगी मैं इनको दही के साथ। तो आप भी जैसे चाय खाओ, ठीक है, बाय।